हेलो बच्चो मैं डॉक्टर नवल्दे भारती आज हम लोग थर्ड रूट क्रॉप डिसकस करेंगे बीट रूट चुकंदर के बारे में पिछले दो लेक्चर में हम लोगों ने कैरट को और रैडिश को डिसकस किया था यह दोनों रूट क्रॉप थी और आज बीट रूट है बीट रूट की इन सारी चीज़ों को तो सबसे पहले इसका इंटोडक्शन देखते हैं बीट रूट को गार्डेन बीट भी कहा जाता है और इसका बोटनिकल नेम है बीटा वुल्गैरिस है ना क्रोमोजोम नंबर यह डिपलॉइड होता है इसका भी क्रोमोजोम नंबर 18 ह होता है और हिंदी में इसको चुकंदर बोनते हैं आप सभी लोग जानते हैं और फैमिली है इसकी चीनो पोडियेसी जो पालक वाली फैमिली है स्पिनेच वाली फैमिली से यह बिलॉंग करता है चीनो पोडियेसी फैमिली से बीट रूट इस पॉपुलर रूट क्रॉप ग consumption के लिए as cooked vegetable मतलब पका करके भी इसको खा सकते हैं salad के तौर पर, अचार के तौर पर और canning के लिए canning मतलब डबा बंद जो है preserve करने के लिए for future use के लिए तो इसकी root को हम लोग generally as a edible portion के तौर पर use करते हैं young plant along with tender leaves are also used as pot herbs इसका जो young plant है इसकी tender leaves जो मुलायम जो पत्तियां होती हैं उसको भी vegetable के तौर पर use करते हैं जिसको हम लोग जो है pot में या गमलो में ऐसा हर plant की तरह grow करके उसको consume करते हैं beetroot is a rich source of protein, protein का rich source होता है carbohydrate होता है, calcium होता है, phosphorus और vitamin C और सबसे जादा beetroot में और उसकी पत्तियों में iron पाया जाता है iron जो है, इसका rich source होता है beetroot कहते हैं कि अगर आप किसी को anemia की जैसे problem होती है तो generally doctor recommend करता है वैसे तो अनार वगेरा को recommend करता है लेकिन beetroot के लिए ऐसा माना जाता है कि beetroot में iron होने की वज़े से beetroot हीमोगलोबिन की synthesis को बढ़ा देता है हमारे blood में है ना, तो anemia की problem से जल मतलब जो है या हीमोगलोबिन का level अब बढ़ाना है तो चुकंदर खाते रहना चाहिए विटमिन A इसमें पाया जाता है थाइमीन पाया जाता है यानि विटमिन B2 और ascorbic acid विटमिन C तो यह इस तरह से यह जो है विटमिन्स और मिनिरल्स का इसमें मिनिरल्स का यह rich source होता है और साथी fibrous तो यह है ही roughage provide करता है यानि यह digestive system को strong बनाता है constipation को prevent करता है तो यह जो है wheat root की इतनी इस तरह से इसकी importance है इसकी origin की अगर बात करें तो wheat root जो originate हुआ है इसका यह अपने wild parent से originate हुआ है वो है beta vulgaris species meritima यह beta meritima भी कह सकते हैं जो की hybridized हुआ था beta petula के साथ यह दोनों wild species हैं और इन दोनों के hybridization से beta vulgaris species जो आज की cultivated wheat root है वो जो है इससे evolve हुई है और इसका center of origin जो छेतर है इसका उदभाव का वो है योरॉप है ना तो इसका जो earlier जो wild species थी उसमें जो root है वो round shape की ना हो करके carrot जैसी लंबी roots आती थी wild species में beta vulgaris meritima में या beta petula में है ना और जो cultivated wheat root है चुक अंदर है इसमें जो root का shape है वो round shape का है तो beet root sugar beet पालक यह सब एक ही species से belong करती है beta vulgaris beta vulgaris variety bulgaris beet root है और पालक है beta vulgaris variety bengalensis और यह सभी cross compatible है means इनमें आपस में एक दूसरे से cross pollination हो जाता है next है इसकी botanical characteristics को discuss करते हैं चुक अंदर की यह beet root की तो beet root यह बाइनियल जो है crop है मतलब 2 वर्षी है इसकी life cycle producing a fleshy elongated hypo cotyled root and rosset of leaf यानि plant कैसा होता है plant एक fleshy elongated hypo cotyled root है यानि इस plant की जो tap root है वह और hypo cotyled वाला region दोनों में food store हो करके elongate हो जाता है और fleshy हो जाता है जब fleshy मतलब की जिसमें food और water store हो गया हो जो है उस portion को हम fleshy बोलते है तो plant कैसा होता है कि इसकी hypo cotyled root जो में food store हो जाता है जिससे कि वह fleshy और elongated हो जाती है और underground portion पर और above the ground portion में यानि जमीन के उपर ए रॉसेट of leaves पतियों का एक पतियां जो है रॉसेट फ़र्म में वो अरेंज रहती है और यह इतनी growth first year में होती है यानि यानि root का development और पतियों का development first year में होता है यानि vegetative growth during the first year और दूसरे साल में जो है reproductive यह growth करता है यानि दूसरे साल में flowering stage में जाता है तो इसलिए यह पूरी तरह से जो है दी वर्षी है दी वर्षी जो है vegetable crop है second point में upper portion of fleshy root developed from hypocotyle and basal part form from tap root देखिए जो edible portion है चुकंदर में वो है इसकी जड़ तो जड़ जो है वो किस किस portion के fleshy या किस किस portion में जो है food store होने की वज़े से जो है वो round shape में आती है वो है hypocotyle और tap root अगर आप इसकी image को आप देखिए तो देखिए यह पूरा plant है beet root का ठीक है सबसे उपर above the ground तो देखिए वो पत्तियां निकलती है तो जहां पर पत्तियों का attachment रहता है stem वाले portion से वो pedicill कहलाता है जो हिस्सा हम लोग जनरली काट करके फेक देते हैं stem और leaf को अलग कर देते हैं फिर जो हिस्सा edible portion यान यो खाने वाला हिस्सा जो बंद बचता है और radical और cotyledon के बीच वाला जो portion होता है वो hypocotyle कहलाता है और उसमें भी देखिए food store हो गया तो इन दोनों में food store हो जाता है और लगभग बाहर से structure में दोनों में कोई difference आपको देखने में नहीं मिलेगा पर यह जो food store है यह सिर्फ root में ना हो करके hypocotyle वाले region में और root दोनों ही region में जो है यह food इसमें store होता है और इसलिए इसमें edible portion जो होता है वो कहलाता है hypocotyle as well as fleshy tap root जैसे कि हम लोगों ने carrot में देखा था और radish में देखा था रैडिश और carrot और beet root या फिर turnip में इन चारों ही root vegetable में hypocotyle और fleshy tap root दोनों ही food storing organ है और दोनों ही edible portion है ठीक है तो इस बात को थोड़ा सा आप लोग ध्यान रखिएगा उसके बात क्या किया रहा है कि concentric rings seen across the section of roots are as a result of alternate formation of vascular tissue and storage parenchyma tissue जब आप चुक अंदर काटते हैं 20 से उसको कट करिए तो आप उसमें बहुत सारे गोल गोल से circles आपको दिखाए देंगे छले दिखाए देंगे रिंग टाइप का portion दिखाई देगा अलग-अलग color की कहीं dark color तो कहीं light color यह जो है vascular tissues का formation की वजए से जो है यह अलग-अलग color tissues की जो लेयर होती है वो जो है डिखती है जो की अलग-अलग color में होती है और साथ ही storage पेरनकाइमा की cells भी होती है तो इस वज़े से आप जब चुक अंदर 20 से काटते हैं तो उसमें circles में बहुत सारी rings आपको देखने मिलती है जो बताती है कि इतने phases में growth हुई है और इतने phases में cell divide होकर के इतना बड़ा root जो है वो develop हुआ है उसके बादे root skin color varies from orange red to dark purple red यानि जो root का color है या चुक अंदर है इसका जो color है ये कई range में orange red से लेके dark purple red जो है इतने तरह के color इनके बीच के मतलब color range में आपको ये मिलेगा और जो ये color है ये बीच रूट में ये mainly because of the pigment beta-synin जो red और violet यानि purple color का जो pigment है वो beta-synin की वज़े से है और जो yellowish pigment है उसमें वो है beta-xanthin की वज़े से तो ये दोनों याद रखिएगा ये पूछा जाता है exams वगेरा में कि बीच रूट में जो purple color है वो because of which pigment है तो आप बताईए कि beta-synin and purple color because of beta-synin और yellow color because of beta-xanthin देखिए कहीं भी red या purple color होगा obvious सी बाते वहाँ anthocyanin होगा या lycopene होगा और जहां yellow orange color की बात आएगी तो वहाँ पर yellow होगा तो xanthin और orange है तो carotene है तो ये थोड़ा एक general चीज़े हैं जो आप सभी colored vegetables का आपको याद रखना होगा inflorescence यानि flower इसमें कैसा आता है फ्लावर तो second year में जो है ये डेवलप होता है पहले साल वेजिटेटिव ग्रोथ होती है और second year में ये reproductive stage में आता है तो inflorescence जो है second year में डेवलप होता है और इसके inflorescence को spike बोलते हैं ये भात ध्यान रखिएगा जैसे carrot मे अंबल बोलते हैं radish में जो है racimos बोलते हैं और beetroot में spike बोलते हैं तो ये भी जीजे आपको याद रखनी है ये सब botanical characteristics है जिसमें की और spike में क्या होता है antbears numerous sasile flower बहुत सारे sasile flowers होते sasile flowers का मतलब जब flower में stem ना हो मतलब अंडरोशियम गाइनोशियम कैलिक्स करोला तो हो लेकिन जो एक डंठल नीचे होती है पैडिसल जो नीचे होती है flower की जहां से फूल से अटैच रहता है वह पैडिसल ना हो यानि flower का जो कैलिक्स वाला पार्ट हो वह डायरेक्ट से अटैच हो बिना जो है इस्टेम के या चार के cluster में सेसाइल flowers आते हैं इस पाइक में फ्रूट इसका कैसा होते है fruits are mostly aggregates देखिए चुकंदर का जो fruit है यह थोड़ा सा यह इसके fruit को botanically aggregate fruit बोलते हैं आप लोगों को पता है aggregate fruit किस से बनता है aggregate fruit बनता है जब single multiple ovary एक ही flower में जब single flower में multiple ovary होती है तो aggregate fruit बनता है क्योंकि है ना तो होता क्या है कि fruit तो एक ही रहता है पर उसमें seed बहुत सारे रहते हैं और सभी एक दूसरे से जुड़े रहते हैं अगर आप लोग थोड़ा सा बोटनी में इसकी जागे देखिए गाए aggregate fruit क्या होता है तो aggregate fruit वो fruit होते ह हैं जो एक ही flower में जब multiple gynosium होते हैं या multiple ovary होती है तो ऐसा flower जब fertilize होता है और जब fruit बनता है तो वह fruit कहलाता है aggregate fruit तो देखिए इसमें जो है इसमें क्या है इसलिए fruits are mostly aggregates formed by cohesion of two or more fruits दो और ज्यादा दो से ज्यादा फल एक साथ जुड़े रहते हैं क्योंकि ovary इसमें ब पर ovary उसमें या carpel उसमें बहुत जादा है मतलब दो या तीन जो है जो है carpel एक ही flower में रहती है तो इसलिए हर carpel जब fertilize होती है और हर carpel में जो है हर ovary में बीज बन जाता है तो वह क्योंकि flower एक है इसलिए सारे के सारे fruit एक ही साथ है मतलब एक दूसरे के साथ attached रहते हैं held together by swollen parent base वही क्योंकि flower का जो है एक ही flower होता है तो एक ही calyx एक ही रहेगा और एक ही calyx से या एक ही parian से सारे fruit अटेच रहते हैं तो जिस तरह से fruit कैसा दिखता है irregular dry cork जैसा दिखता है आप इसको देखिए ये seed की image है आप देखिए ध्यान से कि seed smooth नहीं है seed जो है irregular shape का है smooth surface नहीं है और इस seed में कई सारे fruit है कई सारे fruit का ये aggregate है तो ये जो चुगंदर का beach जिसको हम लोग बोलते है actually वो उसका beach नहीं है वो group of fruit है या aggregate हम कह सकते हैं या इस seed ball ठीक है तो ये बात याद रखिएगा कि beetroot के seed को seed नहीं कहके seed ball कहा जाता और ये seed ball है क्या seed ball एक irregular dry cork like fruit जो है group of fruit है जिसको की aggregate बोलते हैं ठीक है उसके बाद next है varieties को discuss करते हैं तो बहुत सारी जो है exotic variety और बहुत सारी varieties Indian varieties भी है जो beetroot में ब्रीट की गई है जैसे Detroit जो सबसे जादा popular varieties है वो है Detroit dark red और मोर्स Detroit, Crimson globe, Early wonder, Ooty one, cross by Egyptian, light red cross by, flat Egyptian, Ohio canner, long dark red ये सारी variety exotic variety है और कुछ private companies ने भी जो है variety release की है जैसे Madhur, Ruby queen, Ruby red तो ये सब जो है popular variety है beetroot की जिनका हम यहाँ पर India में इसका cultivation किया जाता है अब चलिए देखते हैं से cultivation के लिए कैसी soil or climatic requirement है तो इसकी soil or climatic requirement exact वैसी ही है जैसे की carrot और radish की थी ये भी एक underground vegetable crop है underground vegetable root crop है ठीक है तो इसको भी बिलकुल वैसा ही climate और soil चाहिए जैसा की carrot और radish के लिए हमने पढ़ा था जितनी भी root crop है उन सभी की climatic or soil condition same है इस बात को याद रखिएगा ठीक है फिर भी एक बार discuss कर लेते हैं climate की बात की जाए तो beat root is a hardy to low temperature यानि ये low temperature को tolerate कर लेता है और ये भी and prefer cool climate इसको भी cool climate जो है suitable रहता है high temperature इसके लिए suitable नहीं है high temperature होगा तो क्या होगा root में zoning की problem मिलेगी high temperature causes zoning zoning मतलब अलग-अलग colors की alternate circles बन जाती है high temperature का exposure होगा है इसलिए कहीं पर accumulation anthocyanin का जादा है तो कहीं पर कम है और extreme low temperature का भी negative impact पड़ता है बहुत जादा low temperature होगा तो क्या होगा कि plant जो है premature flowering में चला जाएगा premature flowering मतलब bolting bolting एक तरह का physiological disorder है जिसको बोलते हैं bolting को की definition है premature flowering flowering तो एक normal condition है यह अच्छी चीज है हर फसल में होनी चाहिए लेकिन जब फसल की maturity से पहले ही उसमें फूल आ जाए फसल के mature होने से पहले ही उसमें फूल आ जाए तो वो कहलाता है bolting यानि अभी फसल mature नहीं है और उसमें फूल आ जाना यह desirable character नहीं है तो इसे बोलते हैं bolting और यह bolting सिर्फ चुकंदर भी नहीं होती यह प्याज में भी आपने देखा होगा जब आप प्याज गोते हैं वो भी प्याज भी life cycle उसकी द्विवर्शी है लेकिन आप देखिए कि पहले ही साल में कभी-कभी प्याज में फूल आ जा उसी साल जो है फ्लावरिंग हो जाती है इसे भी premature bolting कहते है उसी तरह रैडिश में भी bolting होती है रैडिश भी जो European टाइप की या Asiatic टाइप की जो रैडिश बाइनियल है तो इसमें भी-कभी जो है premature bolting हो जाती है यह सब temperature की वजह से होता है इन जितनी भी crops में bolting की problem फिर थंडी बहुत पढ़ी फिर दो दिन खुब गर्मी पढ़ने लगी तेंपरेचर फिर अपो गया फिर लो तो जब इस तरह थंडीयों में एक सिरे का तंपरेचर नहीं रहता कभी जादा कभी जादा आप देखते हो तो उसलिए पौधे को जो है यह जो टंपरेचर का तो इसलिए पौधा तुरंत प्री मैचूर बोल्टिंग में चला जाता है पूरी तरह मैचूर भी नहीं होने पाता और तुरंत वह फ्लावरिंग स्टेज में एंटर कर जाता है तो यह जो बोल्टिंग की प्रॉब्लम है यह रड़िश, कैरट और वीट रूट और इसी त थोड़ा अच्छे से पढ़ लीजेगा कि यह होती क्या है और किन-किन फसलों में पाई जाती है फिर नेक्स पॉइंट है इट रिक्वाइर्स अबंदेंट शंसाइन फोर डेवलपमेंट ऑफ स्टोरेज रूट यानि जो है रूट अच्छे से डेवलप करें ज्यादा बीट रूट के लिए वह बिल्कुल वैसी ही चाहिए जैसी अदर रूट वेजिटेबल थी क्योंकि अंडरग्राउंड रूट वेजिटेबल है तो इसको प्रॉपर रूट को डेवलप करने के लिए तो बहुती लाइट टेक्शर की हो नी चाहिए बोगना चाहिए अरेश बहुत जल्दी कॉंपेक्ट हो जाती है एरेशन इसमें प्रॉपर नहीं होता ड्रेनेज भी अच्छा नहीं होता तो हैवी क्लेई स्वाइल में एक तो सीड पूर जर्मिनेशन होता है दूसरा रूट्स में भी मिस्शेब्ड रूट का शेप जो है तेड़ा मेरा हो जाता में univers का कल्टिवेशन किया गया थाना साथ ही साथ हाई प्रूट तो स्वार एसेड़िटई को भी लेकर सेंसिटिव है तो इसके लिए बहूथ स्योड़न नहीं होनी चाहिए स्वाइल का पी यह सिक्स तो सवेंग्में होना चाहिए बहुत जादा एसिडिक हो तो जो है वह तो तीन वेजिटेबल्स है उनमें है एक पालक और दूसरा है आपका भिंडी लेडी फिंगर और तीसरा है आपका ये बीट रोट तो ये कुछ ऐसी सब्जियां है कुछ गिनी चुनी सब्जियां ही है जो जो है सैलाइन सॉाइल के लिए बहुत सूटेबल्स है तो यानि वह ऐसी जमीन जहां पर सैलिनीटी की प्रॉबल्म है तो ऐसा नहीं है आप भिंडी और बीट रोट और पालक जैसी सब्जियों का कल्टिवेशन कर सकते हैं लीफी वेजिटेबल का ठीक है sowinging Nash. method of sowing बौआए का तरीका क्या है method of sowing ये proof is cool season crop है तो इसको अवियसी बात है तभी हम sowing इसके करेंगे जब तो हिल्स में जो है इसको पहले प्लेन की बात कर लेते हैं तो प्लेन रीजन में जैसे मैदानी इलाकों में जैसे नॉर्थ हिंडिया उत्तर भारत का मैदानी भाग है यहां पर विंटर सीजन सुटेबल है यानि सेप्टेमबर अक्टूबर नमवंबर तक इसकी बुआई हो जाति है और इसी निघन डेन आइन तो कहता यहां ना वी बिंटरे ऊंटरेंटी आज हें हमेशा साल बर बना रहता। प्लेन में मैंदानी भाग में सेथरृअ आक्टूबर नमंबर तक बुआई करते हैं। और पहाड़ी रीजन पर यानि भारत के जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर हम इसको spring summer crop की तरह इसका cultivation करते हैं यानि spring या summer season में इसको cultivate करते हैं यानि March-April में इसकी बुआई करते हैं कि विंटर्स में वहाँ बहुत जादा ठंड पड़ती है तेंपरेचर बहुत जादा लो हो जाता है तो वहाँ पर बोल्टिंग की प्रॉबलम होती है और रूट डेवल्पमेंट अच्छे से नहीं होता तो वहाँ पर मार्च-April में बुआई करते हैं करें गैसे उसी तरह से आप अपने जो लैंड है उसको प्रॉपर्ली उसकी जोताई कर लीजए निराई कर लीजए गोड़ाई कर लीजए में उसमें जो भी खरपत्वार हैं और वह सब ईवीड्ष वगेरा है या स्टबल्स वगेरा उसको रिमूव करके स्वाइल को अच् में Чआट वा-कशनेख यहां दन-कशच को Finnishल के लाधा प्लॉट्स में डिवाइड कर लीजे और फिल्ड प्रिर्पीरेशन के समय ही जो है इसमें फिल्ड में इनकौर दिट कर दीजें फिर आप चाहे फ्लैट जो पतंहसरे और सकते हैं और ग्लाद में upgrade तो आप रिज फरो भी कर सकते हैं और फ्लैट बेड में भी कल्टिवेशन कर सकते हैं उसके बाद वाटर सोक जो सीड बॉल्स हैं यानि बीज को एक दिन पहले आप भीगो दीजें ओवरनाइट आप उसको वाटर सोक जाने जी ताकि जल्मिनेशन जल्दी से हो जाए और एक-एक सीड बॉल में दो से लेके छे सीड तक होते हैं तो इसलिए जब आप एक बीज बोते हैं तो उस जगह दो मतलब तीन चार पांच-छे तक पौधे एक ही जगह से निकलाते हैं वहां पर बहुत सारे बीज बहुत सारे जो है प्लांट जर्मिनेट कर जाते हैं ठीक है बीज को जो है 2.5 cm गहराई में डालना चाहिए और कितनी दूरी पर अगर आप रीज और फरो बना रहे हैं या फ्लैट बेट में कर रहे हैं तो रीज की बीज की दूरी जो होनी चाहिए या रो टू रो दूरी होनी चाहिए 45-60 cm और प्लांट से प्लांट की दूरी 8-10 cm ठीक है और एक हेक्टेयर के लिए 5-6 kg सीड जो है कि कैरट का सीड य Marion किया है Renish का सीड रो अगर अफ अबा में रो अगर में रहा रोट कर आएा कि हरड़े ंते हीज आपको पता होना चाहियह। मतलब अगर आप चाहते हैं कि हमारी क्रॉप धीरे-धीरे मैच्योर हो, एक-एक हफ्ते में मैच्योर हो, तो आप एक हफ्ते पहले कुछ बीजगी बोई करिए, फिर एक हफ्ते बाद करिए, तो एक-एक हफ्ते की इंटरवल पर करेंगे, तो लॉंग डियूरेशन के लिए आ तो इस टैगर्ड जो है, सोंग भी आप कर सकते हैं और एक-एक साथ आप बेचना चाहते हैं या मार्केट में एक साथ सोल्ड करना चाहते हैं तो आप एक साथ भी प्लांटीं कर सकते हैं, यह आपके ओपर हैं अब उसके बाद है मैन्योर फर्टिलाइजर कितनी रिक्वाइर्मेंट है तो जब आप स्वाइल प्रिपरेशन कर रहे होते हैं फील प्रिपरेशन तो उसी समय फो आइम फील्ड में डालते हैं तो वह करीब 25 तन पर हेक्टियर की जो है दर से आप उसमें इंकॉर्पोरेट क करेंगे ठीक है और साथ ही साथ एंपी के आप देखिए तो 60-70 kg नाइट्रोजन की रिक्वाइर्मेंट होती है और 100-120 kg फोस्फोरस और 60-70 kg पोटाश की रिक्वाइर्मेंट एक हेक्टेयर की फसल के लिए जरूरत होती है तो आब इसमें से कितना एप्लाई करना है कितना यह आपको आपकी स्वाइल टेस्टिंग के बाद पता चलेगा बहतर हो कि आप अपनी स्वाइल की जांच करा लें कि इसमें और इसमें कितना नाइट्रोजन फोस्फोरस और पोटाश है फिर उस एकॉर्डिंग जितना कम हो वो आप इनकॉर्पोरेट करिए ठीक है और बाकी की डोजेज जो है तू जो है स्प्लिट डोजेज में दिया जाता है एक महीने के इंटरवल पर या तीस पैतालीस दिन के अंतरपर ठीक है क्योंकि नाइट्रोजन जो है हाईली मोबाइल फर्टिलाइजर है इस वाइल में जो है इतनी तेज यह लीच कर जाता है साथ इसकी मोबेलिटी तनी तेज होती है कि यह जमीन की बहुत लोवर लेवल में पहुंच जाता है जहां से की रूट की पहुंच से दूर चला जाता है तो इसलिए इकठे नाइट्रोजन अपलाई करने का कोई फायदा नहीं है वह हमारे लिए यूजलेस होगा इसलिए ह इसलिए है रिलेटिवली हाई बॉराउन रिक्वैरमन्स बीट रूट को बोरॉन की बहुत इसलिए बहुत जादा होती है क्योंकि अगर बॉराउन की डिफिशेंची होती है तो इसमें इंटरनल ब्रेकडाउन या ब्लैक रॉट या ड्राई रॉट की प्रॉबलम देखने इसको दिमाग में बैठाते रहें, क्योंकि अभी आगे हम जब test series start करेंगे, हम सभी vegetable crops जब complete कर लेंगे, इन से related जितने objective questions पूछे जाते हैं, उसकी test series हम लोग शुरू करेंगे, उसको question solve करना, तो इसको पढ़ते चलिए, समझते चलिए, तो उस समय आप solve कर ले जाएंगे, समझ लीजे कि आपको vegetable cultivation से related सारी चीज़े आती हैं, तो यह जो points को हम highlight कर रहे हैं, उसको जरूर आप लोग अपने दिमाग में पैठाते चलिए, क्योंकि यह सब questions पूछे जा चुके हैं exam में, उसके बाद next is aftercare, aftercare मतलब देख भाल, या फिर intercultural operations, मतलब बवाई के बाद औ तो thinning एक important cultural practice है, beat root में, ठीक है, अगर पूछा जाए कि thinning किस फसल की सबसे important cultural practice है, तो बताईए beat root में, देखिए वैसे तो सभी में करते हैं, लेकिन beat root में जरूरी है, क्यों? क्योंकि हमने भी बताया कि beat root में जो seed ball होता है, यानि एक seed ball में बहुत सारे seeds होते हैं, तो जहा करते हैं, और चार से छे पौधे अगर एक ही जगह पर रहेंगे, तो उनसे beat root मतलब जो है, पौधे बहुत ज़्यादा ओर क्रावडिंग हो जाएगी, और root development किसी भी plant में अच्छे से नहीं होगा, तो इसलिए हम क्या करते हैं, thinning करना पड़ता है, बीज बोने के बार हमे हर seed ball जहां जहां डाल रखा है, उसमें से एक या दो पौधे को छोड़के, बाकी excess plants को हमको eliminate करना पड़ता है, तो इसे बोलते है, thinning, मतलब कुछ पौधे, काफी पौधे मतलब हमको उखाड करके fake ने पड़ता है, अगर छे plant germinate हो गए, तो दो को हम छोड़ते हैं, या ए within one seedling, मतलब एक से ज्यादा seedling जब seed ball से germinate होती है, इसलिए thinning करना essential है, दूसरा irrigation बहुत जरूरी है, पास से छे irrigation पूरी फसल के दौरान दिया जाता है, अगर समर्स में जो है इसका cultivation कर रहा है, और अगर winter का time चलना है, तो तीन irrigation sufficient है, इसी तरह वीडिंग भी हर टाइम, य soil में ताकि aeration बना रहे है, और अगर ridge या furrow method से कर रहे हैं, तो मिट्टी चढ़ाने के दौरान, weeding जो है, manually करते रहे है, ताकि crop और weed के बीच में competition ना होने पाए, for light, nutrient and space, क्योंकि आप लोग ने पढ़ा होगा, कि weed और crop के बीच में, nutrient, light and space को लेकर के competition होता है, और चौथ essential cultural practice है, earthing up, मतलब मिट्टी चढ़ाना, वही चीज कि जैसे जैसे root develop करती है, तो कभी-कभी जमीन के ऊपर develop होने लगती है, है ना, तो root को जमीन के ऊपर नहीं आने देना है, otherwise वो chlorophyll उसमें develop होने लगता है, तो उसको ढखना, मिट्टी से समय समय पर, एक या दो बार मिट होती है, जब आपका root का size, यहां tuber लिखा हुआ है, sorry, root होना चाहिए, आप लोग इसको correction कर लीजेगा, medium-sized root are of great demand, जो medium-sized root की demand ज्यादा है market में, and roots are harvested after retaining a diameter of 3-5 cm, जब आपकी root, या जो चुकंदर का root है, उसका जब diameter 3-5 cm का हो जाए, तो समझ जाए कि अब ये हार्वेस्ट हार्वेस्टिंग के लिए ready है, तो इस तरह से देखा जाए, तो बॉआई के 8-10 हफते बाद, 8-10 हफते का मतलब, 2-5 महीने में आपकी फसल तयार हो जाती है, by time, time से कर calculate करेंगे, तो समझ जाए कि बॉआई के 2-5 महीने बाद ready हो जाती है, और size से भी check कर सकते है, कि जब 3- 5 cm diameter की root हो जाए, तो समझ लीजे, harvesting के लिए फसल तयार है, हाथ से manual harvesting करते है, ठीक है, और उसके बाद जो है, उसके tops को remove, tops मतलब पतियों को इसको हटा देते है, फिर size के according grading कर दीजे, मतलब छोटे beetroot को अलग, medium size के अलग, और large size के अलग, size के according आप उसकी grading कर दीजे, और सा और अच्छी quality के root को collect करके beetroot को और फिर उसको marketing के लिए sold कर दीजे, over mature and over sized tuber, जैसे कि धाई महीने तक इसका correct time होता है, या 30-5 cm तक का root का diameter हो, लेकिन over mature हो जाएगा और over size हो जाएगा तब इसकी harvesting सही नहीं है, क्योंकि तब root जो है, वूडी हो जाती है, अंदर का root का center वाल पार्ट जायलम वाला portion है, वो hard हो जाता है, इसलिए woody हो जाती है, और crack develop हो जाता है, ठीक है, तो इसके maturity time या harvesting index इसका proper होना चाहिए, ताकि आपकी फसल का अच्छा दाम आपको मिल सके, उसके बाद है yield, जो है 25-30 ton per hectare तक, नॉर्मल ये range देखी गई है, और अगर store करना चाहते हैं, तो वही है, जैसे radish और carrot के लिए है, 0 degree centigrade, 90% relative humidity में आप इसको store कर सकते हैं, तीन महीने तक, तो ये all about आपका beetroot के बारे में था, ठीक है, उसके बाद अब next video में हम लोग पढ़ेंगे, legume crop के बारे में, अगर इसमें किसी तरह का कोई doubt हो, तो आप लोग questions जरूर और पूछिएं, ठीक है, तब तक के लिए thank you